भाजपा की ओर से सुकरवार को कुछाई प्रखण के बिर्साम मुंडा स्टेडियो में प्रवतन सभा का योजन किया गया जिसमें राज के पुरुमकमंत्री अर्धुन मुंडा सामील हुए इस मौके पर पुरुमकमंत्री ने खरसावा बिधान सभा के आमदा में अधूरे पड़े मेडिकल कॉलेज अस्पताल को सरकार की नकामी बताई साथी उन्हें राज सरकार पर जम कर निसाना साधा इसके पहले तरी संख्या में आसकर महिलाया आए और हरी संख्या में आपके लिए परिवर्तन यातरा के लाहर चाहते हैं लोग राजय में परिवर्तन चाहते हैं इसलिए कि राजय सरकार हर मुर्चत पर फिपर हो गया है अपने स्वार्त के सामने कोई चीज दिख नहीं रही है अपने कुरसी के लिए लोगों की बली चड़ाई जा रही है और उसका हमारे चंपाई सोरेण एक काजा उधारन है चुनाओ आने वाले समय में जब एक राज में जब से हेवान सोरेण सरकार आया है अभी लगबग आपका पांस साल होने जा रहा है और पांस साल के बीच में जो जनता के बीच में जो मेनो के फेश्टी एक टू रख था कि हम जनता को यह का किसान को और यह का वेरोजगा और जुबक जुबतियों को नौकरी देंगे ऐसे बहुत सारे वादे किये थे पांच साल में हमने पूरा करेंगे लेकिन जनता को ठगने का अभी सिर्फ किया है और कोई उनका वादा किया हुए कोई काम पूरा नहीं किया तो अभी जारकन के लोगों का मनसिक्ता बदल चुकी है अभी अभी ये लोग एक के सोच के रखा है कि हेमन सुरेंज सरकार को यहां से बदलना है और यहां का जो आडिवासी मूलवासी